Hi guys, welcome you all once again, so आज की इस वीडियो में हम लोग PWM waves को generate करके देखेंगे अपने phase correct PWM mode के थूँ So अगर आप लोगों को नहीं पता, phase correct PWM mode में हम लोगों का जो timer 2 है, वो कैसे run होता है या फिर operate होता है तो आप इससे जो previous वीडियो है उसको जरूर से दिख लिजेगा, so फिलहल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं So सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर अपनी कुछ calculations को देखना होगा, यहाँ पर जो भी हम लोगों के output waveform आती है अगर आप उसकी frequency find out करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर यह formula होता है इस formula में basically हम करते क्या है देखिए, जिस frequency से आप अपने timer को run करते हैं उस frequency को हम divide करते हैं, pre-scalar into 510 से जब आप यह चीज़ करेंगे तो आप लोगों को जो भी यहाँ पर result मिलेगा वही basically हम लोगों के output waveform के frequency होती है फिलाल हम लोग यहाँ पर consider कर रहे हैं कि जो timer 2 है वो हम लोग 1 MHz की frequency पर operate करेंगे या फिर run करेंगे और हम लोगों को यह पता है कि जो timer 2 है उसमें हम लोगों को यहाँ पर 7 अलग-अलग pre-scalers के option मिलते हैं और यह जो pre-scalers है यह pre-defined है तो इनकी values आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप लोग यहाँ पर 1 MHz की frequency पर अपने timer 2 को run करेंगे और अलग-अलग pre-scalers के corresponding अगर आप लोग यहाँ पर अपनी output waveforms को generate करेंगे तो आप आएंगे कि जो different हम लोगों की pre-scalers की values हैं उनके corresponding हम लोगों को different output waveform frequencies मिलेंगी अगर आप लोग यहाँ पर 1 prescaler लेते हैं तो उसके corresponding हम लोगों को यहाँ पर 1.961 kHz की output waveform मिलती है सेम ऐसे ही अगर आप लोग यहाँ पर 024 prescaler यूज करते हैं तो उसके corresponding हम लोगों को यहाँ पर 1.9148 Hz की output waveform मिलती है और इन frequencies के corresponding आप लोग यहाँ पर अपना जो waveform है उसका total time भी निकाल सकते हैं one prescaler के corresponding आप लोगों का यहाँ पर जो output waveform का total time period होगा वो होगा 0.51 millisecond सेम ऐसे ही अलग-अलग prescalers के लिए आप लोगों को यहाँ पर अलग-अलग time period मिलेंगे 1024 के लिए आप लोगों को यहाँ पर 522.2 millisecond का time period मिलता है next इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर calculation देखना है duty cycle के लिए देखिए जो duty cycle है वो basically depend करती है OCR2 register की value के उपर अब हम लोगों का जो OCR2 register है वो 8 bit का है इसका यह मतलब है कि आपकी जो values होंगी OCR2 में वो 0 से 255 के बीच ही हो सकती है तो अगर आप लोग यहाँ पर non-inverting mode में अपनी waveforms को generate करेंगे तो उसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर यह formula है इसमें जो duty cycle है वो basically होता है OCR2 divided by 255 into 100 ठीक है तो इस case में अगर आप लोग यहाँ पर OCR2 में value 255 देंगे तो वहाँ पर आप लोगों को 100% duty cycle मिलती है और अगर आप लोग यहाँ पर 0 value देते हैं OCR2 में तो आप लोगों को 0% duty cycle यहाँ पर मिलेगी और अगर आप यहाँ पर OCR2 में value 127 देंगे तो something around 49.8 duty cycle आपको यहाँ पर मिलती है सेम ऐसे ही अगर आप लोग यहाँ पर inverting mode में अपनी waveforms को generate करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों के पास हैंपर duty cycle का यह formula है चीक है सो जो भी हम लोग यहाँ पर PWM waveforms को generate करते हैं इसमें हम लोगों को दो चीजे ही ध्यान में यहाँ पर रखनी होती हैं एक है frequency और दुसरा duty cycle तो हम लोगों ने यहाँ पर दोनों ही चीजों की calculations को देख लिया है सो next इसको हम लोग अपनी programming के थू समझ लेंगे सो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर अपने टास्क को समझना होगा फिलाल मैं बेसिकली यहाँ पर 1.9 Hz की PWM waveform को generate करना चाहता हूँ और इस चीज़ को हम लोग बेसिकली timer 2 की help से करने वाले हैं तो timer 2 जो है उसको हम लोग यहाँ पर 1 MHz की frequency पर operate करेंगे तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर find out करना होगा अपना pre-scalor ठीक है तो इसके लिए आप लोग यहाँ पर यह table देख सकते हैं तो अगर आप लोग अपने timer 2 को यहाँ पर 1 MHz की frequency से operate करते हैं तो आप यहाँ पर देख पाएंगे अलग-अलग pre-scalors के corresponding हम लोगों को यहाँ पर अलग-अलग frequency की output waveforms मिलती हैं तो फिलहाल हम लोगों को यहाँ पर 1.9 Hz की frequency वाला output waveform generate करना है तो exactly 1.9 आप लोग यहाँ पर generate नहीं कर सकते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि हम लोगों का यहाँ पर जो fast PWM mode है और phase correct PWM mode है इसमें आप लोग in particular frequencies को ही generate कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई frequency generate करनी है तो आपको या फिर अपना जो यहाँ पर timer को run करने की frequency इसको change करना पड़ेगा या फिर आप लोगों को यहाँ पर दूसरे mode को use करना पड़ेगा तो specific यहाँ पर अगर आप frequency Music जन्रेट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर दो चीज़े एक तो आप यहाँ पर ctc mode को use कर सकते हैं यहाँ फिर आप लोग यहाँ पर frequency and phase correct pm mode को use कर सकते हैं ठीक है तो फिलाल हम लोग यहाँ पर ctc यहाँ फिर in phase correct PWM को use नहीं करेंगे तो यहां पर approx हम लोग यहां पर frequency generate करने की कोशिश करते हैं ठीक है तो इसके लिए आप लोगों ने यहां पर 1024 Prescaler select करना पड़ेगा so programming में सबसे पहले हम लोगों को यहां पर avr.io.hnam की header file को include करना है और इसके बाद हम लोगों के पास यहां पर main function है ठीक है अब main function के बाद सबसे पहले हम लोगों को अपने timer to को set करना होगा अब यहां पर हम लोग phase correct PWM mode को use करना चाहते हैं तो इसके corresponding हम लोगों के पास यहां पर WGM20 21 bits होती है तो इसमें से आप लोगों को यहां पर WGM20 को one करना होगा और secondly आप यहां पर prescaler use करना चाहते हैं 1024 तो उसके corresponding आपका यहां पर CS20 CS21 और CS22 इन तीनों ही bits को आपने one one करना होगा इसके बाद हम लोग जो भी यहां पर waveform generate कर रहे हैं वो non-inverted mode में करने वाले हैं तो उसके corresponding आपको यहां पर जो COM21 है इस bit को भी one करना होगा तो basically आप लोगों ने यहां पर TCC R2 जो register है उसको यहां पर set कर लिया ना इसके बाद हम लोग यहां पर जो PB3 है या फिर OC2 है इसके थ्रू आउटपुट लेना चाहते हैं तो उसके corresponding आपको यहां पर DDRB में अपना जो PB3 है इसको high करना पड़ेगा तो यह चीज आप लोग इसे ही basically यहां पर define होता है कि आपका जो duty cycle है वो कितना होगा ठीक है तो अगर आप यहां पर value 255 देंगे तो 100% duty cycle आपको मिलेगा और अगर आप यहां पर 127 value देंगे तो 49.8 यह फिर आप approximately 50% इसको बोल सकते हैं 64 अगर आप value देंगे तो 25.1 और अगर आप 0 देंगे तो 0% duty cycle आपको मिलती है तो फिलाल हम लोग यहां पर 127 value दे रहे हैं तो आप लोगों को यहां पर जो duty cycle मिलेगी वो 50% के असपास मिलेगी इसके बाद हम लोगों के पास यहां पर while one loop है जो कि basically एक infinite loop है और हम लोगों का जो CPU है वो basically यहीं पर घूमता रहेगा और background में हम लोगों क जो timer है वो अपनी values को change करेगा और वहाँ पर comparison match होगा अब जैसे जैसे आपका comparison match होगा उसके corresponding आपको यहां पर जो PB3 है उसमें output जो है वो change होता हुआ नजर आएगा ठीक है तो यह हम लोगों का एक basic सा program है इसमें हम लोगों का duty cycle है वो हमेशा same ही रहेगी ठीक है तो इसको हम लोग यहां से built कर लेते हैं so built हो चुका है हम लोगों का program next इसको हम लोग अपने simulation software में implement करके देख लेंगे ठीक है तो आप लोगों को यहां पर से जो भी hex file आपकी generate हुई होगी उसको open करना है और इसके बाद आप लोग यहां से इसको run कर लेंगे तो इसको मैं थोड़ one short कर लेते हैं ठीक है तो इसके बाद आप लोगों को यहां पर ध्यान देना है हम लोगों का जो यहां पर phase correct PWM mode होता है वो symmetric operation करता है मतलब कि आप लोगों का यहां पर जो भी output होगा वो basically mirror image बनाता है ठीक है तो measurements अगर आप यहां पर करना चाहते हैं तो आपको something around यहां से अपने calculation देखनी होगी ठीक है तो यहां से हम लोग देखेंगे और इसको लगबग यहां तक हम देखते हैं ठीक है तो आप देख पाएंगे हम लोगों का यहां पर जो output आ रहा है वो 522.37 milliseconds के अप्रॉक्स आ रहा है ठीक है तो अगर आप लोगों ने इस से पहले table देखी ह होगी तो वहां पर भी हम लोगों का जो output था something around 522 milliseconds ही आता है और इसमें अगर आप बात करें duty cycle की तो आप यहां पर देख सकते हैं हम लोगों का जो on time है वो है 262.50 milliseconds ठीक है और जो total time है वो आपका है 522 तो अगर आप यहां पर calculation करके देखें तो approximately 50% के आसपास ही आप duty cycle मिलेगा तो इसके बाद अगर आप यहां पर values change करके देखना चाहें अपने program में तो वह भी कर सकते हैं ठीक है अगर आप लोग यहां पर value 64 करते हैं ठीक है तो उसके corresponding आप लोगों का यहां पर जो duty cycle है वो आपको change होता हुआ नजर आ जाएगा ठीक है यहां पर आप दे और सेम ऐसे ही अगर आप लोग यहां पर value 0 देंगे तो इसके corresponding आप लोगों को यहां पर 0 duty cycle मिल जाएगी और अगर आप लोग यहां पर 255 value देते हैं तो इसकेस में आप लोगों को यहां पर infinite times के लिए high wave या फिर 100% duty cycle आपको मिल जाएगा तो यह तो हम लोगों का program है जिसके थूँ आप लोग किसी एक particular duty cycle की waveform को generate कर सकते हैं Now suppose कीजिए अगर आप लोगों को यहां पर duty cycle को change करना है within a program तो आप कैसे करेंगे तो उसके लिए हम लोगों को यहां पर interrupt की help लेनी पड़ेगी तो next इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि interrupt के थूँ आप लोग अपने OCR2 की value को कैसे change कर सकते हैं और ultimately उसके थूँ आप लोग यहां पर अपने duty cycle को भी change कर सकते हैं So इस program में initially हम लोग duty cycle 75% रखेंगे और जब भी आपका यहां पर interrupt trigger होगा तो वहां पर हम लोग अपना जो OCR2 की value है उसको change करेंगे या फिर ultimately आप कह सकते हैं हम लोग अपने duty cycle को change करेंगे तो सबसे पहले आप लोगों को यहां पर avr.io.hnam की header file को include करना है फिर हम लोगों को यहां पर avr.hnam की header file को include करना है क्योंकि हम लोग यहां पर interrupt को use करना चाहते हैं next इसके बाद हम लोग यहां पर अपने number of interrupts को count करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर एक unsigned int type का variable लिया जिसका नाम isr count हमने रखा है अब इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर main function है main function के अंदर हम लोगों ने यहाँ पर tccr2 register में अपनी values रखी यह पूरानी ही values हम लोगों की है फिर हम लोगों को यहाँ पर pb3 को output define करना है तो आप लोगों ने यह काम कर दिया फिर initially आपने अपर ocr2 में 192 value रखी तो 192 के corresponding यहाँ पर जो आप लोगों की duty cycle होगी approximately 75% के असपास आएगी फिर हम लोगों को यहाँ पर global interrupt को enable करना है तो उसके लिए आपने SEI जो function ने उसको call किया next इसके बाद हम लोगों को आपने यहाँ पर local interrupt को enable करना है जो कि basically timer to overflow interrupt है तो इसको enable करने के लिए हम लोगों ने आपर TIMS के register में अपना TOIE2 जो बीट होती है उसको one कर दिया ठीक है तो local और global दोनों interrupt आपके enable हो चुके है इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर while one loop है जो कि आपका infinite loop है ठीक है तो अब आप लोगों का जब भी timer overflow होगा तो हम लोगों का यहाँ पर एक interrupt trigger होगा और उसके corresponding हम लोगों का ISR चलेगा तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए यहाँ पर जो interrupt है वो आएगा खिस्त double slope में 255 के बाद timer overflow होता था बट यहाँ पर हम लोगों का जो double slope mode होता है या फिर double slope operation है उसमें जब आपके timer counter की value 0 होती है तब जाके हम लोगों का जो timer है overflow होता है या फिर हम लोग उसको consider करते हैं कि timer आपका overflow हो चुका है ठीक है तो timer overflow के corresponding हम लोगों को यहाँ पर अपने ISR को लिखना है तो यह हम लोगों का ISR है ठीक है अब देखिए इस ISR के अंदर हम कर क्या रहे हैं हर एक interrupt आने के साथ हम लोग जो ISR count variable लिया था इसकी value को increment करेंगे तो initially value 0 है तो जब आपका first time यहाँ पर interrupt trigger होगा तो इसकी value 1 हो जाएगी ठीक है अब इसके बाद हम check करेंगे इसकी value 5k equal तो नहीं है या फिर 10k equal तो नहीं है फिर 15k equal तो नहीं है तो फिलाल यह value इन में से किसी के भी equal नहीं है तो हम लोगों का क्या होगा है यहाँ पर कोई भी changes नहीं होगे अब फिर से आप लोगों का यहाँ पर interrupt आएगा second time third fourth fifth अब जैसे ही पांच भी बार हम OCR की जो value है इसको change कर देंगे अब यह value हम लोगों ने 64 कर दी तो इसके बाद हम लोगों का इसके corresponding जो duty cycle है वो 25% हो जाएगी ठीक है फिर अगेन आपका यहाँ पर जो ISR count variable है इसकी value increment होगी 5-6,7,8,9,10 अब जब 10 value होगी तो फिर अगेन हम लोग यहाँ पर duty cycle को change करेंग या फिर आप कह सकते हैं OCR 2 की value हम लोगों ने 127 दे दी तो इसके corresponding आपका 50% duty cycle होगा फिर अगेन हम लोगों का जो ISR count है इसकी value increment हम करते रहेंगे जब यह value 15 हो जाएगी तो अगेन हम लोग यहाँ पर OCR 2 की value 75% कर देंगे या फिर आप कह सकते हैं 192 हम कर देंगे और इसके साथ ही हम लोग again ISR count जो variable है इसको 0 दे देंगे तो 75% होने के बाद आपने 0 दे दिया अब फिर से आप लोगों का यहाँ पर counting होगी जब तक यह value 5 नहीं होती तब तक आपका क्या होगा OCR 2 मे value 192 ही रहेगी अब फिर से जब आपका यहाँ पर value 5 हो जाएगी तो 64 हो इनिशेली 75% रहेगा फिर 25 होगा फिर 50 होगा फिर 75 then 25 50 and so on ठीक है तो इस दीश को हम लोग यहाँ पर बिल्ट कर लेते हैं तो बिल्ट हो चुका है program next इसको हम लोग यहाँ पर implement करके देखेंगे अपने simulation में ठीक है तो आप लोगों ने यहाँ पर hex file को डालना है और इसके बाद हम इसको play करते हैं ठीक है तो थोड़ा सा मैं इसको zoom in करता हूं और आप चाहें तो इसका जो timing है वह थोड़ा कम कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे initially जो आपकी value थी वह 75 के आसपास रहेगी ठीक है यह देखे 75 परेसेंट है इसके बाद आपको लोगों का यह 25 को रहा रहा है इसके बाद हम लोगों का यह संधिकर 50 परचेंट हो पर चेंज होती रहेगी या फिर आप कैसूर की value हम लोग चेंज करते रहेंगे ISR के थूरुँ तो फिलखाल हम लोगों पर जो OCR2 की values हैं वो change की हैं अपने timer overflow interrupt के through आप चाहें तो इस चीज़ को output comparison match interrupt के through भी change कर सकते हैं ठीक है तो खुद से आप लोग थोड़ा सा वो try करने की कोशिश कीजिएगा So I hope आप लोगों कोई इतनी चीज़े समझ आ गई होंगी फिर भी अगर आपके कोई doubts हैं तो आप मुझे comment box में लिख सकते हैं So बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ बने रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर से कीजिए अपने friends के साथ आप लोग जरूर शेयर करें जो इस technology को सीखना चाहते हैं So thank you so much for watching जै हंद जै भारत